क्या आप भी अपने नॉर्मल वाले cycle से परेशान है, उसे पेडलिंग करने में आपको काफी ज्यादा मुश्किलें आ जाती है। सिंगल स्पीड की जो cycle होती है उसे पेडलिंग करना थोड़ा सा मुश्किल होता है अगर हम कंपेयर करें गियर वाली cycle से। तो ट्रस्ट मी, यहाँ पर देख सकते हैं मेरे पास भी सिंगल स्पीड की cycle है, इसकी जो फ्री व्हील है वो तो 16 टूथ की, इसे तो चलाना मेरे लिए काफी ज्यादा मुश्किल हो जाता है। जब से मैंने इसमें पतले टायर्स की जगह पर मोटे टायर्स को install किया, आप लोगों में से भी बहुत लोगों के पास प्रॉब्लम आता होगा, सिंगल स्पीड की cycle है चलाने में बिल्कुल भी मजा नहीं आता होगा, हार्ड चलने लगता है। तो आज की इस वीडियो में हम क्या करेंगे, सिंगल स्पीड वाली cycle को गियर में कन्वर्ट कर देंगे, क्योंकि बहुत लोगों के पास बजट नहीं होता है कि वो एक गियर वाली cycle को परचेज कर सके। उनके पास पहले से कोई एक cycle होता है, वो चाहते हैं कि उसी में थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट कर कर वो अपनी पुरानी वाली cycle को एक gear cycle में कन्वर्ट कर सकते हैं या नहीं, बहुत लोग ऐसा सोचते हैं। तो बिल्कुल ईजिली आप कर सकते हैं, बस उसके लिए आपको एक बढ़िया सा गियर किट चाहिए होता है जो आपके cycle के लिए बिल्कुल ही कंफर्टेबल हो और आपके cycle में ईजिली install हो जाए। तो आज की इस वीडियो में यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे सामने भी सिंगल स्पीड की cycle है, इसमें हम आपको एक गियर किट install कर कर दिखाएंगे। तो अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं या फिर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यार जरूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं इसी प्रकार की cycle से रिलेटेड वीडियोस रेगुलर आप लोगों के लिए लाता रहता हूं। इसमें हम क्या करेंगे, वन बाय वन आपको स्टेप बाय स्टेप कर कर बताएंगे कि आप अपने normal cycle को गियर वाले में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। तो वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा, क्योंकि कई लोग होते स्किप कर देते हैं, बाद में जब वो इंस्टॉलेशन करते रहते हैं, इंस्टॉलेशन के टाइम में आपको प्रॉब्लम आ सकती है। तो वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा। अभी हम लोग cycle में आपको गियर लगाकर स्टार्ट कर कर दिखाते हैं। गियर को परचेज करने के लिए सबसे पहले मैंने Amazon dot in को यहाँ पर से ओपन किया। यहाँ पे मैंने गियर की कुछ किट्स को देखा, जहाँ पर आप यहाँ पर देख सकते हैं प्राइसेस है जो काफ़ी ज़्यादा हाई है। यहाँ पर 1250, 1240, 1550, 1499। उसके बाद मैंने फ्लिपकार्ट डॉट इन पर जाकर प्राइस को कंपेयर किया। यहाँ पर भी आप प्राइस देख सकते हैं, यहाँ पर भी प्राइस काफ़ी ज़्यादा है, 1250, 1320। यहाँ पर ये सब जो गियर किट है ये आपके normal cycle में भी install बिल्कुल भी नहीं हो पाएगी, क्योंकि ये इस टाइप की जो डिरेलियर है वो जल्दी से आपके cycle में माउंट होगी ही नहीं अगर आपकी नॉर्मल वाली cycle है तब। उसके बाद मैंने सिंपली सा Doinminutes का एप्लीकेशन या फिर do in minutes dot in या डॉट कॉम आप सिंपल सा अपने मोबाइल में खोल सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ गियर किट्स दी गई है जो कि बजट में है और आपके cycle के लिए बिल्कुल कंफर्टेबल है, जो कि आप अपनी cycle में लगाएंगे तो ईजिली install हो जाएगा। तो आज हम ये वाली गियर किट को सिलेक्ट करते हैं जिसका प्राइस है 1079। ये टाइम के साथ बदलती भी रहती है। ये देख सकते हैं ये वाली गियर किट आज अपने cycle में आपको install कर कर दिखाते हैं। तो जल्दी से हम यहाँ पे बाय now करते हैं और प्रोडक्ट को install करते हैं।
सबसे इजी प्रोसीजर होगा कि सिंपल सा cycle को आपको उल्टा कर देना है। उल्टा करने के बाद आपको व्हील को निकालना है। व्हील को निकालने के लिए सबसे पहले ब्रेक नीचे से आपको हटा लेना है, ईजी तरीके से रिलीज़ करके। उसके बाद आपको रिंच की मदद से एक्सल में दिए गए नट को लूज़ करना है। पूरा नहीं भी निकालेंगे तो आपका काम हो जाएगा। लूज़ करके कुछ इस तरीके से स्लाइड कर कर व्हील को निकाल लेना है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं अब आपको फ्री व्हील को रिमूव करना है। आप चाहे तो छेनी और हथौड़ी की मदद से भी इसे रिमूव कर सकते हैं। मेरे पास टूल था फ्री व्हील को रिमूव करने के लिए, ये एक टूल आती है जिससे सिंगल स्पीड की फ्री व्हील को काफ़ी आसानी से आप रिमूव कर सकते हैं। एक बार जब आपका फ्री व्हील बाहर निकल जाएगा अच्छी तरीके से आप इसे साफ़ कर ले। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने साढ़े सात इंच का एक्सल यूज़ किया है, क्योंकि जो हमारी फ्री व्हील है थोड़ी सी मोटी है, तो ये वाली जो एक्सल पहले से लगी हुई थी तो वो छोटी होती है, तो मैंने यहाँ पे साढ़े सात इंच का गियर एक्सल यूज़ किया है। आप भी यूज़ करेंगे तो बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। गियर install करें तो गियर एक्सल ज़रूर ले लें, उससे क्या होता है कि आपका पूरा हब भी सर्विस हो जाता है। नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, एक्सल को हम लोग कुछ इस तरीके से खोल कर बाहर निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं एक्सल हमारा बाहर आ गया। उसके बाद सिंपल से आप चाहे तो अपनी पूरी बॉल को चेंज कर सकते हैं, जो स्टील की बॉल होती है। अगर मेरे कंडीशन में यहाँ पर नई बॉल लगी हुई है तो हम बॉल को रिमूव नहीं करेंगे, बस एक्सल को लगा देंगे अच्छी तरीके से। थोड़ा सा ग्रीस का यूज़ करेंगे और आप खोले ही हैं तो हल्का सा ग्रीस लगा दें, जिससे ये अच्छी तरीके से और भी ल्यूब हो जाए। सिंपल सा ग्रीस लगाने के बाद कुछ इस तरीके से आपको अपनी नई वाली एक्सल को install कर देना है। अगर कोई बॉल निकल जाती है तो वापस से कुछ इस तरीके से लगा दे और अच्छी तरीके से ग्रीस लगा दे। उसके बाद ये रहा हमारा बेयरिंग। बेयरिंग को आपको लेना है और सिंपल सा ऐसे घुमाकर टाइट कर देना। बेयरिंग को आपको ज़्यादा टाइट नहीं करना, हल्का सा आपको लूज़ ही रखना है। ज़्यादा टाइट कर देंगे तो आपका व्हील थोड़ा सा हार्ड हो जाएगा। सेम प्रोसीजर करना है आपको, बेयरिंग टाइट हो जाएगा। एक बार रोटेट कर कर देख ले कि अच्छी तरीके से ये रोटेट हो रहा है या नहीं। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप आता है आपको अपनी फ्रेम को एक्सटेंड करना होगा, क्योंकि आपने लंबी वाली एक्सल को यूज़ किया। फ्रेम को एक्सटेंड करने का सबसे आसान तरीका रहेगा, थोड़ा सा हाथ से आप प्रेशर अप्लाई करेंगे तो फ्रेम एक्सटेंड हो जाती है कुछ इस तरीके से। यहाँ पर आप देख सकते हैं, बहुत लोग एक्सल की मदद से भी कर लेते हैं। सबसे ईजी होता है हाथ से थोड़ी सी आप क्या करें, बेंड कर ले कुछ इस तरीके से। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे सामने यहाँ पर फ्री व्हील है। अब हम फ्री व्हील को इसके अंदर लगाएंगे तो फ्री व्हील को सिंपल से आपको थ्रेड के ऊपर रखना है, कुछ इस तरीके से घुमाएंगे तो ये टाइट हो जाएगा। उसके बाद ये रहा हमारा डिरेलर। आप चाहे तो स्टारलेट का यूज़ करें, वैनम का यूज़ करें, सनक्रॉस का ले या फिर किसी भी अदर ब्रांड का ले। इस टाइप का जो डिरेलर होता है सारा एक ही जैसा होता है। तो सिंपल सा आपको डिरेलर में जो ऊपर में एक छोटा सा नट बोल्ट दिया जाता है उसे रिमूव करना है। पीछे की तरफ से जो आपको नट लगाना है वो लगाकर बोल्ट को अच्छी तरीके से टाइट करना है। अब बिल्कुल ध्यान में रखना है कि बिल्कुल शेप में ही रहे। इसका जो आगे का कट होता है, फ्रेम में जो कट होता है, बिल्कुल एक जैसा होना चाहिए, यानी कि आपस में पैरेलल होना चाहिए। उसके बाद आप इसे टाइट कर दें। अगले स्टेप में हम क्या करेंगे, उसके बाद हम अपनी चेन को रिमूव करेंगे। चेन को रिमूव करने का मतलब होता है चेन के अंदर लगे हुए रिबेट को आपको हटा देना है। एक बार रिबेट जब आपका हट जाएगा तो हमें इसमें थोड़ा सा लिंक ऐड करना पड़ेगा। लगभग 10 से 11 लिंक होता है, जो कि हम आपको अपनी पुरानी वाली चेन, कोई भी शॉप में आप जाकर एक पुरानी चेन ले सकते हैं, उसका एक 10 से 11 लिंक आपको अपनी जो cycle में पहले से चेन लगी हुई है उसके अंदर install करना होगा। तो कुछ इस तरीके से आपको लेना है और इसमें लगा देना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने छोटा सा एक टुकड़ा लिया था। लिंक की बात की जाए तो 10 से 11 लिंक होती है।
इंच में बात की जाए तो चार से पाँच इंच के आसपास में आपको ले लेनी है। कुछ इस तरीके से लेकर आप इसे वापस से बंद कर दें। उसके बाद क्या कर लेना है, सिंपल सा आपको अपनी cycle को सीधी कर लेना है। एक बार जब आपका cycle सीधा हो जाएगा तो चेन को अच्छी तरीके से डिरेलियर के अंदर से लेकर जाना है। यहाँ पर आप चाहे तो गियर वाली चेन के साथ आप एक नॉर्मल चेन भी यूज़ कर सकते हैं। यानी अगर आपके cycle me gear नहीं लगी हुई है पहले से, आप उसमें गियर को install करना चाहते हैं तो आप क्या कर सकते हैं, सिंपल सा आप अपनी नॉर्मल वाली चेन में थोड़ा सा चेन लिंक ऐड करेंगे तब आपको लग जाएगा अच्छी तरीके से। आपको किसी भी तरीके की कोई भी न्यू गियर चेन लेनी नहीं पड़ेगी। अगर आप गियर चेन लेते हैं तो आपको क्रैंकसेट भी चेंज करना पड़ेगा, आपको गियर वाला क्रैंकसेट ही लेना पड़ेगा। उसके बाद देख सकते हैं नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे, हमने जिस तरीके से चेन को खोला था उसी तरीके से हम चेन टूल की मदद से बंद कर देंगे। यहाँ पे मेरे पास चेन ब्रेकर टूल था तो ये जो स्टेप है काफ़ी ज़्यादा ईजिली हो गया, नहीं तो आपको क्या करना पड़ेगा, छेनी और हथौड़ी की मदद से बंद करना पड़ेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो चेन है बिल्कुल अच्छी तरीके से काम कर रहा है। उसके बाद अगले स्टेप में हम यहाँ पर आपको एक चीज़ सबसे ज़्यादा ज़रूरी होती है कि यहाँ पर आपको गैप देखना होता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो फ्री व्हील के पास और फ्रेम के बीच का गैप है बिल्कुल सही है, ना आपको ज़्यादा गैप करना ना ही आपको कम गैप करना। कम गैप करेंगे तो रब होने लगेगा आपका चेन फ्रेम से, ज़्यादा कर देंगे तो आपको चेन फॉलिंग का प्रॉब्लम आएगा फ्रंट वाले क्रैंक सेट से। अगले स्टेप पे हम आपको इसमें शिफ्टर को install कर कर दिखाएंगे। ये रहा हमारे पास सिक्स स्पीड का शिफ्टर है। पुरानी वाली ग्रिप को हटा लेना है, शिफ्टर को कुछ इस तरीके से लगा कर वापस से आपको इसमें जो ग्रिप दी जाती है उसे लगा देना। तो ग्रिप लगाने से पहले इसे हल्का सा ल्यूब कर ले, ग्रीस का यूज़ करेंगे तो ईजिली अंदर तरीके से चली जाएगी। पाँच नंबर की आपको एलन की लेनी है। एलन की से आपको क्या करना है, एडजस्ट कर ले अपने ब्रेक लीवर को थोड़ा आगे या पीछे, उसके बाद टाइट कर दे। उसके बाद यहाँ पर भी देख सकते हैं इसे भी एडजस्ट करने के लिए एक छोटा सा एलन बोल्ट दिया गया है, इसमें लगभग तीन नंबर की एलन की से आप टाइट कर सकते हैं। उसके बाद हम लोग केबल हाउसिंग को मेज़र करेंगे और अच्छी तरीके से एक बार जब मेज़र कर लेंगे उसके बाद हम एक्स्ट्रा केबल हाउसिंग को कट कर कर हटा देंगे, क्योंकि इतना बड़ा वायर हमारे फ्रेम के अकॉर्डिंग नहीं था तो इसे कट कर देंगे। उसके बाद आपको ग्रीस का यूज़ करना है, ग्रीस लेंगे, अच्छी तरीके से ग्रीस लगा देंगे। अगर आप गियर लगा रहे हैं या फिर गियर यूज़ करते हैं तो मे भी कोशिश करें कि मंथ में या तीन चार महीने में एक बार ज़रूर वायर या तो चेंज कर ले या फिर पुरानी वाली वायर को वापस से निकाल कर उसे ल्यूब कर दे। इससे गियर आपका काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट रहेगा और ईजी तरीके से काम करेगा। अगले स्टेप में क्या करना है, कुछ इस तरीके से जैसे ही आपका इनर बाहर आ जाएगा डिरेलर के बैरल स्क्रू में लगा देना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रंट में आपको हम आगे की तरफ दिखाते हैं, यहाँ पर आपको सिक्स स्पीड कर लेना है, अपनी शिफ्टर में आपको सिक्स स्पीड करना है। पीछे में आपको देखना है कि आपका चेन कितने नंबर पे है, सबसे छोटे वाला सिक्स नंबर होता है तो सिक्स नंबर पे कर कर अच्छी तरीके से आपको वायर को खींचना है। उसके बाद लॉक नट से टाइट कर दे। वायर को टाइट करने से पहले एक चीज़ का ध्यान रखना है आपको, बैरल स्क्रू को आपको पूरा भी टाइट कर देना है ताकि बाद में गियर एडजस्टमेंट करने टाइम बैरल स्क्रू को हम लूज़ करेंगे तब हमारा वायर टाइट होगा और गियर हमारा अच्छी तरीके से एडजस्ट हो जाएगा। तो बैरल स्क्रू को हमेशा टाइट करने के बाद ही वायर को टाइट करें। उसके बाद हम आपको रोटेट कर कर दिखाते हैं अपने पैडल को। ये कुछ इस तरीके से रोटेट हो रहा है। अब हम गियर को चेंज करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं गियर जैसे ही हम चेंज करते हैं हमारा जो चेन है वो शिफ्ट करने लगता है। यहाँ पर आप प्रॉब्लम देख सकते हैं, हमारा जो गियर है अभी दो नंबर पर है और हम आपको शिफ्टर पे दिखाते हैं कि स्क्रीन पर हमारे पास अभी कौन सा नंबर शो कर रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पीछे हमारा दो नंबर है और शिफ्टर में यहाँ पर आपको एक नंबर शो कर रहा होगा, यानी कि गियर हमारा अभी दो पर है, एक पर नहीं आ रहा है, लेकिन शिफ्टर में एक नंबर दिख रहा है। तो इस वाले प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको बैरल स्क्रू को थोड़ा सा लूज़ करना होगा। सिंपली आपके जो वायर है उसके अंदर टेंशन थोड़ा सा कम है, तो टेंशन को इंक्रीज़ करने के लिए हम बैरल स्क्रू को थोड़ा लूज़ करेंगे। उसके बाद पैडल को रोटेट कर कर देखेंगे कि पैडल रोटेट होता है या नहीं। पैडल रोटेट करेंगे, गियर नहीं शिफ्ट कर रही है तो फिर से हम बैरल स्क्रू को थोड़ा थोड़ा करेंगे। एक बार में आपको ज़्यादा नहीं करना, नहीं तो आपका चेन बाहर की तरफ गिर जाएगा। उसके लिए दो आपको दोनों लिमिट स्क्रूज को एडजस्ट करना पड़ेगा, जिसके ऊपर मैंने पहले भी वीडियो बना रखा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस बार गियर जो हमारा ऊपर की तरफ शिफ्ट कर गया। बिल्कुल यही सेम प्रोसीजर आपको करना है, तब आपका गियर है इजी तरीके से install हो जाएगा। यहाँ पर आपने देखा मैंने फाइलिंग भी नहीं करा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई, सिंपली सा हमने अपने cycle me gear को install किया और वो सक्सेसफुली install हो गई, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आ रही है। बहुत लोग install करते हैं तो चेन फॉलिंग प्रॉब्लम आती है, वो आती है क्योंकि उनका क्रैंकसेट काफ़ी ज़्यादा पुराना हो चुका होता है, उसके अंदर उतनी ज़्यादा कैपेसिटी नहीं होती है चेन को होल्ड कर कर रखने की। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सिंपली हमारा जो गियर है cycle में install हो चुका है। ये वाली वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर आप हमें कमेंट कर कर बताएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वायर को लगाने के लिए यहाँ पर देख सकते हैं हमने जिप टाई का यूज़ किया। जिप टाई से क्या होगा कि जो हमारा केबल हाउसिंग है वो फ्रेम में अच्छी तरीके से एडजस्ट हो जाएगा। आप चाहे तो वायर को नीचे की साइड से भी लेके जा सकते हैं, कोई इसमें बुराई नहीं है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक सिंपल सा स्टेप था, आप अपनी नॉर्मल वाली cycle को सिंगल स्पीड वाली cycle को गियर में कितनी आसानी से ईजिली तरीके से कर सकते हैं। अगर ये वाले आप गियर किट परचेज़ करना चाहते हैं तो सिंपल सा आप गूगल प्ले स्टोर पर जाकर DoInminutes की एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं, नहीं तो आप गूगल में जाकर do in minutes dot in या do in minutes dot com लिखेंगे तो आपको हमारी वेबसाइट मिल जाएगी, वहाँ पर आप जाकर गियर किट को ऑर्डर कर सकते हैं। नहीं तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारा डिटेल दे दूंगा, आपको Whatsapp नंबर भी दे दूंगा। आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आपको इंस्टाग्राम पर आकर आप सिंपली DoInminutes की इंस्टाग्राम आईडी पर आकर आप डायरेक्टली मुझसे पूछ सकते हैं। अगर आपको कोई भी इंस्टॉलेशन के ड्यूरिंग प्रॉब्लम आती है, ड्यूरिंग इंस्टॉलेशन या इंस्टॉलेशन के बाद या गियर किट को install करने में कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप बिल्कुल हमसे पूछ सकते हैं। हमारी टीम आपको गाइड कर देगी कि आप अपनी normal cycle को गियर में कैसे ईजिली install कर सकते हैं, कैसे उसको कन्वर्ट कर सकते हैं। कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती अगर आप normal cycle में अच्छी तरीके से एक अच्छी क्वालिटी का गियर को install करते हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो को हम यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं हम लोग अपनी नेक्स्ट वीडियो में।